तो यहाँ पर दोस्तों आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने OnePlus के 10 pro mobile phone में यहाँ पर अपने fingerprint एनिमेशन को कैसे change कर सकते हो। क्योंकि दोस्तों अभी आपने जैसे एक fingerprint animation लगा रखा होगा तो बार बार यही लगाकर आप बोर हो जाते होंगे। तो अलग अलग इंटरफेस के एनिमेशन आप कैसे लगा सकते हो वही मैं आज के वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो आपने इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना है। चैनल पर नए आए तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और साथ में बने बेल आइकन को भी जरूर से प्रेस कर देना है। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरू कर लेते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने OnePlus mobile फ़ोन की सेटिंग में चले जाना है, ठीक है। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, लेकिन आपको क्या करना है, यहाँ पर एक बार डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के ऑप्शन में चले जाना है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों आप देखोगे तो आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलता, ठीक है। यहाँ पर आप बैक जाओगे, बैक जाने के बाद दोस्तों आप नीचे जाओगे, नीचे जाने के बाद दोस्तों आपको स्पेशल फीचर और भी बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, लेकिन आपको जाना है वॉलपेपर एंड स्टाइल के ऑप्शन में, ठीक है। यहाँ पर जाने के बाद दोस्तों आपको नीचे जाना है, नीचे जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर fingerprint animation का ऑप्शन मिल जाता है, आपने यहाँ पर क्लिक करना है। एंड दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कितने खूबसूरत एनिमेशन देखने को आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों ये वाला भी है, ये भी बहुत अच्छा है, ये लगाओगे ये भी बहुत बढ़िया है, एंड ये भी है एक, तो ऐसे बहुत बहुत सारे, ये मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगता है, ये जो है पर, पिंक कलर का, एंड ये भी बहुत बढ़िया है। लेकिन मैं अभी जो यूज़ कर रहा हूँ वो ये वाला है, ठीक है, क्योंकि ये भी बहुत बढ़िया है। जब आप बोर हो जाते हो तो आप इसको लगा सकते हो, अगर आपको नहीं लगाना तो आप यहाँ पर क्लिक करके इसको हटा भी सकते हो। तो thank you for.